चलिए बढ़ते खबरों में आगे। bjp की पूर्व प्रवक्ता nupur sharma के विवादित बयान पर अब पूरे प्रदेश में भी बवाल मचा हुआ है। एक डिबेट शो में पैगंबर मोहम्मद पर विवादित टिप्पणी के खिलाफ मुस्लिम समुदाय में आक्रोश नजर आ रहा है। प्रदेश भर में nupur sharma के बयान के विरोध में प्रदर्शन हुआ और नुपुर की गिरफ्तारी की मांग की गई। तो यहाँ पर आपको हम छह तस्वीरें दिखाने वाले हैं। ये छह तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर कोटा, भीलवाड़ा, सूरतगढ़, टोंक, सवाई माधोपुर और झालावाड़ से है, जहां पर nupur sharma की गिरफ्तारी को लेकर प्रदेश भर में प्रदर्शन किया गया। कोटा की तस्वीर में जहां पर nupur sharma की गिरफ्तारी को लेकर मुस्लिम समुदाय की ओर से ये प्रदर्शन किया गया है। भीलवाड़ा में भी वही तस्वीरें आपको नजर आएंगी। तो सूरतगढ़ में भी nupur sharma के विवादित बयान पर आक्रोश व्यक्त करते हुए गिरफ्तारी की मांग की गई। टोंक में भी भारी संख्या में लोगों ने nupur sharma के खिलाफ प्रदर्शन किया और गिरफ्तारी की मांग की। सवाई माधोपुर में भी बड़ी संख्या में भीड़ इकट्ठा हुई, सड़कों पर उतर आए लोग और उन्होंने nupur sharma की गिरफ्तारी की मांग करते हुए विरोध प्रदर्शन किया। झालावाड़ की भी वही तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, जहां पर nupur sharma की गिरफ्तारी की मांग की गई, प्रदर्शन किया गया और जल्द से जल्द इस मामले में कार्रवाई की मांग की गई। हालांकि सभी जगहों पर पुलिस बल भी तैनात रहा। किसी भी अनहोनी को रोकने के लिए पुलिस बल पूरी तरह से मुस्तैद नजर आया, लेकिन लोगों का जो गुस्सा है, खास तौर पे मुस्लिम समुदाय के लोगों का जो गुस्सा है, वो कम होने का नाम नहीं ले रहा है। लोगों का कहना है कि जल्द से जल्द nupur sharma को गिरफ्तार किया जाए। एक टीवी शो डिबेट में पैगंबर पर जिस तरह की बयानबाजी nupur sharma की ओर से की गई, उसके खिलाफ प्रदेश भर में प्रदर्शन हो रहा है। सीकर के खंडेला में गुरुवार को एक वकील ने खुद को आग लगाकर आत्महत्या कर ली। इस घटना के बाद से ही लगातार वकीलों में आक्रोश देखने को मिल रहा है। यहां पर आपको पांच तस्वीरें दिखा रहे हैं, जयपुर, डीडवाना, उदयपुर, दौसा और सीकर, जहां पर जयपुर में सेशन कोर्ट के बाहर वकीलों ने जाम लगाया और जमकर हंगामा किया। तो वहीं अगली तस्वीर उदयपुर से है, जहां पर वकीलों ने जिला कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन किया और कलेक्टर को बाहर बुलाने की मांग की। इस दौरान वकील और पुलिस आमने सामने भी हो गए। अगली तस्वीर डीडवाना से है, जहां पर संघ के वकीलों ने मुख्यमंत्री के नाम एसडीएम को ज्ञापन सौंपा और आरोपी एसडीएम और थानाधिकारी को निलंबित करने और गिरफ्तार करने की मांग की है। तो वहीं दौसा की तस्वीर में आप देख सकते हैं कि अभिभाषक संघ के अध्यक्ष श्याम सुंदर अग्र, अग्रवाल की अगुवाई में वकीलों ने प्रदर्शन किया और राज्यपाल और सीएम के नाम एसडीएम नीरज मीणा को ज्ञापन सौंपा। आखिरी तस्वीर सीकर से है, जहां पर वकीलों ने पेन डाउन कर धरना शुरू किया और जमकर नारेबाजी की। जयपुर।